हेलो फ्रेंड्स ये वीडियो सभी स्टूडन्ट्स एंड प्रोफेशनल्स के लिए काफी देधा फाइदे मन्द वीडियो साबित होगा क्यूंकि बड़ी से बड़ी कमपनी में काम करना हर किसी का सपना होता है और हर कोई पड़ाई इसलिए करता है ताकि उनको एक अच्छी से अच्छी जॉब मिले तो आज के इस वीडियो के अंदर में आप सबी लोग को बताऊंगा कि केसे स्टूडन्ट एंड प्रोफेशनल्स की पेटियम में जॉब के लिए केसे अपलाई करे वहाँ पर कौन-कौन से जॉब्स अविलेबल होगे, क्या काम करना पड़ेगा and all तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते है दोस्तो पेटियम एक इंडियन इलेक्ट्रोनिक पेमेंट कमपनी है जिसके फाउंडर विजय शेकर शर्माजी है 2010 में पेटियम एक विबसाइड के रूप में लाँच की गई थी और आज पेटियम एक बैंक बन चुकी है तो दोस्तो पेटियम के अंदर जॉब के लिए अपलाई करने के दो तरीके है और पेटियम जॉब में अपलाई करने के लिए आपकी basic qualification 12th pass होनी चाहिए यहाँ पर अलग-अलग प्रकार्स के job available है जिसे sales, marketing, designing and all तरीके के यहाँ पर jobs available है यहाँ पर job एक student भी कर सकता है professional भी कर सकता है और volunteer भी यहाँ पर काम कर सकता है जैसे कि आप सबी लोग को पता है Paytm बहुत बड़ी company है तो daily basis पर यहाँ पर workers की need available होती है तो यहाँ पर आपके पास एक good chance निकल के आता है कि आप भी अपना resume Paytm company में submit कर सके तो केसे करना है वो अभी मैं आप सबी लोग को बताता हूँ Paytm में job apply करने के दो तरीके है एक तो online तरीका और offline तरीका सबसे पहले हम लोग offline तरीके के बारे में जान लेते है दोस्तो जॉब के लिए apply करने के लिए आपको सबसे पहले आना है Paytm.com के career page के उपर यहाँ पर थोड़ा down हम लोग scroll करते है तो यहाँ पर थोड़ी बहुत हमें company के बारे में जानकरी दी जाती है और यहाँ पर नीचे हमें कुछ company के benefits मिलेंगे अगर हम लोग यहाँ पर job join करते है तो जिसे की competitive salaries हमें यहाँ पर मिलेगी friendly policies मिलेगी internal mobility मिलेगी मतलब आपको कोई burden नहीं देगा कि आप यही बेटकर काम करो and all यहाँ पर आपको medical insurance भी दिया जाएगा flexible new policies यहाँ पर आपको मिलेगी और साथी साथ कुछ यहाँ पर और ज्यादा benefits आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे अगर आप offline तरीके से job apply करना चाते हो तो आपको सब सब पहले जाना पड़ेगा इनके interview office के अंदर तो इनके offices का address यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे दिल्ली के अंदर PTM का office कहा पर है वो यहाँ पर लिखा हुआ है Bangalory के अंदर कहा पर है Mumbai के अंदर कहा पर है Canada के अंदर कहा पर है अगर आप दिल्ली, Bangalory, Mumbai या फिर किसी भी city में रहते होंगे तो आप simply इनके address पर जाकर directly, manually interview दे सकते हो आगे मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कौन-कौन से jobs available है फिलाल यह है offline तरीका job apply करने के लिए अभी online तरीके के बारे में भी जान लेते है online job apply करने के लिए आपको सबसब पहले आना है paytm.career page के उपर यहाँ पर आने के बाद आपको अपनी जो category है उसको select करना है आप student हो, professional हो, volunteers हो, क्या हो अगर आप professional हो तो आपको यहाँ पर explore option पर click करना है और student हो तो explore option पर click करना है for example हम लोग professional के साथ जाते है तो professional के अंदर यहाँ पर कई सारे प्रकार की jobs अविलेबल है जिसे business के अंदर, कुछ sales की jobs है P&L roles है, merchandisers की काम है, marketing की काम है, specialist के रोल सै इसके बाद product and designing के अंदर भी तरह-तरह की काम सै जिसकी product management, UI designing, brand and marketing content, etc online job apply करने के लिए हमें explore पर click करना है फिर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का page आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हो location, team and work type select करने का option है for example location हम लोग all select करते है तो यहाँ पर अगर हम लोग नीचे आते हैं तो हमें यहाँ पर कई सारे प्रकार के jobs देखने के लिए मिल जाते है जिसे product manager का job है, software engineer का job है, advertising and sales की job से, analysis की job है, area collection manager का job है, B2C business and head health insurance की job से, back end developers की job है, जिसे java, node.js, etc. back end executive manager, business manager, campaign manager, कई सारे प्रकार के jobs हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते है तो जो भी category के अंदर आपको job के लिए apply करना है, simply उस category के सामने जो button है apply करके उस button पर हमें click करना है जैसे ही हम लोग apply button पर click करते है, हमारे पास form निकल के आता है, जिस form को हमें properly fill up करना है यहाँ पर हमें हमारा resume अपलोड करना होता है, साती साथ full name and all, email, phone number, जो details है, वो हमें यहाँ पर fill up करनी है अगर आपने किसी दूसरे company के अंदर किसी project के उपर काम किया है, तो आप उस project की link यहाँ पर submit कर सकते हो साती साथ additional information भी आप यहाँ पर upload करके इस application को submit कर सकते हो जैसे ही आप अपना application submit करोगे, within 24 hours आपको PTM के जरिये phone आएगा interview के लिए फिर वो अगर टेलीफोनी interview रखना चाते है, तो वो रखेंगे, या तो आपको माइनवली office के अंदर ही जाना पड़ेगा interview देने के लिए तो इस तरह से दोस्तो आप PTM के अंदर job के लिए apply कर सकते हो, उम्मिद करता हूँ दोस्तो आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा, इस वीडियो को share करके लोगों की मदद करो, आपका प्यार देने के लिए और एसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब कर